वेल तो hey guys welcome to my channel my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। तो इस वीडियो के अंदर बात करने वाले कि हमें BRAY WYATT का फर्स्ट मैच रिटर्न के बाद कब देखने को मिलेगा, इसको लेकर यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है, तो इस थिंग के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड ऑल्सो क्या हमें Brock Lesnar की तरफ से काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी बड़ा BOTCH देखने को मिल चुका है आज के मंडे नाइट रॉ के अंदर और बॉबी लैशली की भी तरफ से, तो इसको भी लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है, इसके बारे में भी बात करेंगे। एंड क्या हमें सेथ रॉलिंस का TRIPLE THREAT मैच देखने को मिलेगा CROWN JEWEL 2022 के अंदर, इसको भी लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट है, तो इस थिंग के ऊपर ही बात करेंगे। एंड अलेक्सा ब्लिस की तरफ से डार्क कैरेक्टर एक बार फिर से टीज होते हुए दिखाई दिया है एंड और भी अच्छी खासी अपडेट होने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे हमेशा ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। तो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं एंड टॉपिक की शुरुआत करते हैं WWE के एक काफ़ी इंटरेस्टिंग ट्रेडमार्क को लेकर, जो कि हमें हो सकता है कि ये जो ट्रेडमार्क हमें देखने को मिल रहा है, ये ट्रेडमार्क हमें जॉन मॉरिसन की वाइफ यानी कि टाया वल्कारी का भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर WWE की तरफ से एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग ट्रेडमार्क देखने को मिलता है और ये ट्रेडमार्क है लायरा वल्कारी का। यस, लायरा वल्कारी का हमें यहाँ पर ट्रेडमार्क देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर जो कि थोड़े बहुत रूमर्स उठ रहे हैं कि मे भी हो सकता है कि ये जो हमें WWE की तरफ से ट्रेडमार्क देखने को मिला है, मे बी ये ट्रेडमार्क हमें टाया वल्कारी का भी देखने को मिल सकता है। ये जो कि थोड़े बहुत रूमर्स हैं, लेकिन यहाँ पर जो कि हमें ट्रेडमार्क होते हुए दिखाई दिया है लायरा वल्कारी का। और ऑब्वियसली यहाँ पर पहले भी हमें जो कि टाया वल्कारी WWE के अंदर देखने को मिल चुकी है, जिनका नाम हमें फ्रैंकी मोनेट देखने को मिलता था। अगर WWE लाएगी तो यहाँ पर फ्रैंकी मोनेट के नाम से लाएगी, लायरा वल्कारी के नेम पे नहीं। तो ऐसे में चांसेस काफ़ी कम है कि ये हमें सुपरस्टार जो कि टाया वल्कारी देखने को मिले। और ऑब्वियसली यहाँ पर लास्ट टाइम जैसा जो कि टाया वल्कारी ने बोला था WWE को लेकर, तो मैं तो नहीं चाहता और कोई भी नहीं चाहेगा कि यहाँ पर WWE के अंदर वो एक बार फिर से देखने को मिले। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है अलेक्सा ब्लिस की तरफ से। तो अलेक्सा ब्लिस की तरफ से Instagram पे एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग पोस्ट देखने को मिलता है, जिसके अंदर कैप्शन भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। तो अलेक्सा ब्लिस यहाँ पर जो पोस्ट करते हुए दिखाई देती है, जैसा कि आप यहाँ पर फोटो में देख सकते हो, जो उनका एविल कैरेक्टर हमें देखने को मिलता था वो एविल कैरेक्टर का मेकअप है। एंड ऑल्सो यहाँ पर जो कि कैप्शन में लिखते हुए दिखाई देती है, welcome to my nightmare, I think you gonna like it here. तो ये कुछ हमें यहाँ पर जो कि अलेक्सा ब्लिस की तरफ से कैप्शन देखने को मिलता है, यानी कि ये जो हमें उनका नाइटमेयर है जो कि पहले हमें देखने को मिलता था उसको यहाँ पर डालते हुए दिखाई देती है जो कि अलेक्सा ब्लिस। और एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग टीज हम कह सकते हैं कि अलेक्सा ब्लिस की तरफ से देखने को मिल रहा है। अब देखते हुए वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलता है BRAY WYATT के स्टोरी लाइन के अंदर, क्या हमें अलेक्सा ब्लिस का इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलेगा भी या फिर नहीं देखने को मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्या लगता है वो जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिलता है मैक्सवेल जेकब फ्रीडमैन यानी कि एमजेएफ की तरफ से। तो एमजेएफ से रिसेंट के इंटरव्यू के अंदर पूछा जाता है कि WWE के अंदर जाने के बाद फर्स्ट मैच किससे लड़ना चाहोगे, फर्स्ट फ्यूड किससे करना चाहोगे? तो मैक्सवेल जेकब फ्रीडमैन यानी कि एमजेएफ सीधा यहाँ पर कहते हैं वो लड़ना चाहते हैं केविन ओवेंस से। सो केविन ओवेंस एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और काफ़ी ज़्यादा खतरनाक चॉइस भी है। तो एमजेएफ यहाँ पर फर्स्ट फ्यूड WWE के अंदर केविन ओवेंस के साथ में करना चाहते हैं। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग देखने को मिल रहा है। Let's see अगर एमजेएफ आते हैं तो फर्स्ट अगर केविन ओवेंस के साथ में राइवलरी देखने को मिलता है तो देखना रहेगा कि भाई कैसा हमें देखने को मिलेगा। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है कार्ल एंडरसन की तरफ से। तो कार्ल एंडरसन को लेकर यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग सिचुएशन देखने को मिल रहा है। इस सिचुएशन ये है कि कार्ल एंडरसन हमें एडवर्टाइज होते हुए दिखाई दे चुके हैं, उनका मैच हमें कंफर्म होते हुए दिखाई दे चुका है पाँच नवंबर में, और पाँच नवंबर को जो कि हमें देखने को मिलेगा क्राउन ज्वेल। और क्राउन ज्वेल के अंदर यहाँ पर जो कि ओसी का मैच कंफर्म हो चुका है जो कि हमें देखने को मिलेगा जजमेंट डे के साथ में, जिसमें हमें कार्ल एंडरसन भी देखने को मिलेंगे। एंड ऑल्सो कार्ल एंडरसन का पाँच नवंबर को ही एनजेपीडब्ल्यू के अंदर भी एक मैच जो कि एडवर्टाइज हो रहा है और वो भी मैच हमें देखने को मिलेगा पाँच नवंबर को ही। तो पाँच नवंबर को हमें सऊदी अरेबिया के अंदर भी और पाँच ही नवंबर को जो कि इनका मैच हमें देखने को मिल सकता है जो कि न्यू जापान प्रो Wrestling के अंदर भी। तो ऐसे में यहाँ पर कार्ल एंडरसन कैसे सारी चीज़ों को संभालते हैं ये देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा, क्योंकि पाँच ही नवंबर को हमें दोनों शोज़ देखने को मिलेंगे और दोनों शोज़ के अंदर कार्ल एंडरसन को कंप्लीट भी करना है। अब देखते हैं भाई हमें क्या कुछ देखने को मिलता है, क्या सही में यहाँ पर कार्ल एंडरसन दोनों शोज़ को कंप्लीट कर पाएंगे या फिर एक ही शोज़ के अंदर। वैसे WWE के शोज़ के अंदर तो कंप्लीट करेंगे ही, लेकिन एनजेपीडब्ल्यू के अंदर कंप्लीट करेंगे या फिर नहीं ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। लेकिन यहाँ पर करंटली एडवर्टाइज कर रहे हैं दोनों शोज़ के लिए, यहाँ पर एनजेपीडब्ल्यू भी कर रही है और WWE तो ऑलरेडी यहाँ पर कंफर्म कर चुकी है। तो देखते हैं भाई हमें कार्ल एंडरसन यहाँ पर कैसे संभालते हुए दिखाई देते हैं इन दोनों शोज़ को। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि the beast incarnate Brock Lesnar को लेकर। तो जैसा कि आज हमें शुरुआती जो ब्रॉल देखने को मिला Brock Lesnar and Bobby Lashley के बीच में, तो ब्रॉल का शुरुआत और एंडिंग काफी खतरनाक हमें देखने को मिला, काफी ज्यादा डिस्ट्रक्शन वाला एंडिंग था और डिस्ट्रक्शन वाला शुरुआत भी था। बट यहाँ पर हमें बीच में एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बॉच देखने को मिल जाता है Brock Lesnar and Bobby Lashley की तरफ से। तो जो हमें टेबल वाला स्पॉट देखने को मिला जहां पर Brock Lesnar के ऊपर अटैक करते हुए दिखाई देते हैं बॉबी लैशली। सो Brock Lesnar जो कि दौड़ के जाके अटैक करने की कोशिश करते हैं Brock Lesnar के ऊपर, और जो हमें फर्स्ट अटैम्प्ट देखने को मिला था अनाउंसिंग टेबल पे, वहीं पे टेबल को टूट जाना था, लेकिन हमें टेबल टूटते हुए वहां पर नहीं दिखाई देता है। देन उसके बाद बॉबी लैशली अगेन ट्राई करते हैं, तो दूसरे अटेम्प्ट में हमें यहाँ पर जो कि टेबल टूटते हुए दिखाई देता है। तो वो स्पॉट यहाँ पर प्लान था कि पहले ही में टूटने के लिए जो कि अनाउंसिंग टेबल को, लेकिन सेकंड स्पॉट के अंदर टूटते हुए दिखाई देता है, जहां पर Brock Lesnar and Bobby Lashley ने अपने क्रिएटिव प्लान्स का यूज़ किया, अपने क्रिएटिव माइंड का यूज़ किया, तो हमें वहां पर वो टूटते हुए दिखाई दिया। तो ऐसी कुछ यहाँ पर हमें रिपोर्ट्स देखने को मिल रही है। तो वो हमें शुरुआती बॉच देखने को मिल गया। देन इसके बाद हमें सेकेंड अटेम्प्ट पे यहाँ पर टूटते हुए दिखाई दिया टेबल। तो ये जो स्पॉट था ये हमें फर्स्ट अटेम्प्ट पे ही देखने को मिलने वाला था टेबल टूटने वाला, लेकिन सेकेंड अटेम्प्ट यहाँ पर करना पड़ा जो कि बॉबी लैशली को।
तो ये कुछ हमें यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थिंग देखने को मिल रहा है और ये थोड़ा सा बॉच देखने को मिल गया Brock Lesnar and Bobby Lashley की तरफ से। सो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना। बढ़ते हैं वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि बेली वर्सेस बियांका ब्लेयर को लेकर। तो बेली वर्सेस बियांका ब्लेयर का मैच हमें देखने को मिलेगा नेक्स्ट मंडे नाइट रॉ के अंदर रॉ वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए। तो इस मैच को यहाँ पर WWE कंफर्म करते हुए दिखाई दे चुकी है। एंड ऑल्सो रिया रिप्ली हमें एनएक्सटी के अंदर देखने को मिलेंगी, वो भी अपोनेंट देखने को मिलेंगी रॉक्साना पेरेज के लिए। एंड ऑल्सो इसके बाद हमें यहाँ पर एक और सुपरस्टार जो कि देखने को मिलेंगी एनएक्सटी के अंदर कल के रैक्वेल रॉड्रिक्यूज, और रैक्वेल रॉड्रिक्यूज यहाँ पर हमें अपोनेंट बनते हुए दिखाई देंगी कोरा जेड के लिए। तो यहाँ पर हमें दोनों के लिए अपोनेंट सेट होते हुए दिखाई दे चुकी है। Rhea Ripley versus Roxanne Perez देखने को मिलेगा और Cora Jade versus Raquel Rodriguez देखने को मिलेगा। तो ये मैचेस देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। एंड ऑल्सो एनएक्सटी के अंदर हमें ओसी भी देखने को मिलेंगे, जहां पर हमें AJ Styles, Luke Gallows and Karl Anderson ये सभी सुपरस्टार होने वाले हैं जो कि हमें कल के एनएक्सटी के अंदर देखने को मिलेंगे। दी ओसी जो कि हमें कैमरन ग्राइम्स देखने को मिलते हैं आज के मंडे नाइट रॉ के अंदर। सो कैमरन ग्राइम्स यहाँ पर इन्वाइट करते हुए दिखाई देते हैं दी ओसी को एनएक्सटी के लिए और दी ओसी यहाँ पर राजी भी हो जाते हैं। तो ऐसे में हमें यहाँ पर दी ओसी कल के एनएक्सटी के अंदर यानी कि AJ Styles, Luke Gallows, Karl Anderson ये तीनों सुपरस्टार देखने को मिलेंगे कैमरन ग्राइम्स के साथ में। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग थिंग देखने को मिल रहा है। अब इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स है वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना। एंड इतने सारे सुपरस्टार एनएक्सटी के अंदर देखने को मिलेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पर हमें रेटिंग्स में बूस्ट तो देखने को मिलेगा ही, तो ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस को लेकर। तो क्या हमें सेथ फ्रिकिंग रॉलिंस का क्राउन ज्वेल 2022 के अंदर हमें एक TRIPLE THREAT मैच देखने को मिल सकता है? तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि आज के मंडे नाइट रॉ के जैसे हमें एंडिंग देखने को मिली, जहां पर अलायस के ऊपर भी सेथ रॉलिंस ने अटैक किया और यहां पर सेथ रॉलिंस की तरफ से डिस्ट्रैक्शन भी अलायस के लिए देखने को मिला था। और अलायस यहां पर बाद में रॉ टॉक शो में कहते हुए भी दिखाई दिए थे, वो इस चीज़ को कभी भूलने वाले नहीं फिलहाल के टाइम पे सेथ रॉलिंस के इस डिस्ट्रैक्शन को। तो इसका जवाब तो यहाँ पर अलायस तो देंगे ही। एंड ऑल्सो यहाँ पर मुस्तफ़ा अली के साथ में भी फ्यूड चल रहा है। तो ऐसे में यहाँ पर कुछ स्पेकुलेशन देखने को मिल रही है कि मे बी WWE यहाँ पर क्राउन ज्वेल 2022 के अंदर Elias versus Seth Rollins versus maybe Mustafa Ali ये एक TRIPLE THREAT मैच करवाते हुए दिखाई दे सकती है क्राउन ज्वेल 2022 के अंदर। तो अगर ऐसा कुछ देखने को मिलेगा सो मिड टाइटल के लिए एक TRIPLE THREAT मैच हमें काफ़ी बेस्ट देखने को मिल सकता है और होप करते हैं कि WWE ऐसा ही कुछ करे। Let's see वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलेगा। बढ़ते वैसे अगले अपडेट की तरफ, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है BRAY WYATT को लेकर। तो BRAY WYATT हमें कब तक रसल करते हुए दिखाई देंगे, इसको लेकर यहाँ पर इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिलती है। जैसा कि आप लोग को बता दूं कि कुछ रिपोर्ट्स हमें यहाँ पर यह देखने को मिल रही है कि जो BRAY WYATT हैं WWE के पास उनके लिए बिल्कुल ऐसे प्लान नहीं है कि वो हमें क्राउन ज्वेल 2022 के अंदर मैच में कंपीट करते हुए दिखाई दे जाएँ, यानी कि क्राउन ज्वेल 2022 के अंदर हमें BRAY WYATT कंपीट नहीं करते हुए दिखाई देंगे।
BRAY WYATT हमें डायरेक्टली कम्पीट करते हुए दिखाई देने वाले हैं SURVIVOR SERIES 2022 के अंदर, यानी कि CROWN JEWEL के बाद का जो हमें पेपर व्यू देखने को मिलेगा SURVIVOR SERIES 2022, BRAY WYATT हमें वहां पर कम्पीट करते हुए दिखाई देंगे, ये कंफर्म है। तो ये कुछ हमें यहाँ पर स्पेकुलेशंस देखने को मिल रही है एंड ऑल्सो कुछ रिपोर्ट्स भी हैं यहाँ पर, इनका कंफर्म करना है कि मे बी हमें SURVIVOR SERIES के अंदर BRAY WYATT अपना फर्स्ट मैच लड़ते हुए दिखाई दे सकते हैं रिटर्न के बाद। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा देखना। एंड ऑल्सो उनको कैरेक्टर को लेकर जो हमें उनका कैरेक्टर देखने को मिलेगा, उनके कैरेक्टर को लेकर काफ़ी अच्छा खासा बिल्डअप का टाइम भी मिल जाएगा। तो इन सारी थिंग्स के ऊपर आपको क्या लगता है, क्या थॉट्स है, वो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बता देना। वेल, वैसे अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लेना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। सो मिलते हैं वैसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।